नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel San academy में हार्दिक स्वागत है। मैं Suraj Patel. आज हम लोग विज्ञान के जिस टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं वह है Reproduction in Organism. कहने का मतलब यह है कि जीवों में प्रजनन। प्रजनन कहने का मतलब यह है कि जीवों में अपने ही समान नए जीवित जीवों को उत्पन्न करने की जो क्रिया होती है उसे ही प्रजनन कहा जाता है। तो इसको हम लोग सामान्य रूप से इस प्रकार समझ सकते हैं कि जैसे हम देखते हैं कि प्रत्येक जीव या लिविंग Organism नाशवान होता है। इसको हम लोग इस प्रकार से समझ सकते हैं कि प्रत्येक जो लिविंग Organism होता है या फिर जीवित जीव होता है वह इस दुनिया में आया है तो वह नाशवान है, मतलब वह जो जीवित जीव है वह उसकी मृत्यु निश्चित है या उसकी डेथ निश्चित है। तो अपने इस जीवन काल में अपने ही समान नए जीव को उत्पन्न करके वह इस दुनिया में छोड़ना चाहता है। तो इसी को ही हम वह जिस प्रक्रिया से इस दुनिया में नए जीव को उत्पन्न करता है उसको ही प्रजनन कहते हैं। हम देखते हैं कि मुख्य रूप से जो प्रजनन होता है वह दो प्रकार का होता है। एक होता है Asexual reproduction, अलैंगिक प्रजनन, दूसरा होता है सेक्सुअल Reproduction, कहने का मतलब है लैंगिक प्रजनन। इसमें हम देखते हैं कि जो लैंगिक प्रजनन होता है उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अभी हम लोग देखते हैं Asexual reproduction. Asexual reproduction मतलब अलैंगिक प्रजनन। इसमें हम देखते हैं कि इसमें जो जीव होता है वह केवल एक ही जीव नए जीव को उत्पन्न करने की इसमें क्षमता होता है अलैंगिक प्रजनन में। इसमें हम देखते हैं कि इसमें जो जीव होता है वह एक ही खुद, खुद से ही नए जीव को उत्पन्न करता है। दूसरा देखते हैं कि इसमें जो, जो जीव होता है वह नए जीव को उत्पन्न करता है। इसमें यह क्या करता है, इसमें जो कोशिका विभाजन वह होता है वह समसूत्री विभाजन के द्वारा होता है, मतलब माइटोसिस के तहत होता है। हम जानते हैं कि जो लैंगिक प्रजनन होता है उसमें नए जीव को उत्पन्न करते समय जो कोशिका विभाजन होता है वह अर्धसूत्री विभाजन के तहत होता है। गेमिट, नए गेमिट का फॉर्मेशन होता है। इसमें देखते हैं कि इसमें समसूत्री विभाजन के तहत होता है। इसमें हम देखते हैं कि जो टू एन कोशिका होता है वह नए टू एन और टू एन कोशिका का निर्माण करता है। इसमें हम देखते हैं कि टू एन यदि कोशिका है तो इसमें टू एन और टू एन कोशिका को निर्माण करता है। इसमें मतलब अपने ही जैसे नई कोशिका को निर्माण करता है इसमें समसूत्री विभाजन में। लेकिन जो, जो मियोसिस होता है, अर्धसूत्री विभाजन होता है, उसमें हम देखते हैं कि जो कोशिका होता है उसमें टू एन कोशिका होता है, उसमें एन और एन कोशिका होता है। कोशिका विभाजन के बारे में हम लोगों ने पिछले वीडियो में जो San academy का प्लेलिस्ट है उसमें बहुत ही बेहतरीन ढंग से समझाया गया है। तो आप लोग यदि कोशिका विभाजन के बारे में नहीं जानते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर एक बार जरूर देख कोशिका विभाजन के बारे में जानें। तो हम लोग देखते हैं नेक्स्ट जो Asexual reproduction होता है यह मुख्यतः पांच प्रकार का होता है। इसमें हम लोग सबसे पहले देखते हैं विखंडन। विखंडन कहने का मतलब है इसमें बाइनरी फिजन, बाइनरी फिजन। दूसरा होता है मुकुलन, मतलब इसको बोला जाता है Budding. और तीसरा देखते हैं हम लोग बीजाणु निर्माण या स्पोर फॉर्मेशन। और चौथा देखते हैं हम लोग पुनरुद्भवन या फिर इसी को ही Regeneration बोला जाता है। और नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कायिक प्रवर्धन, इसी को ही वेजिटेटिव Reproduction बोला जाता है। इसको हम लोग अभी पूरी तरह से डिटेल देखेंगे। हम लोग सबसे पहले देखते हैं विखंडन। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग विखंडन या फिर इसी को ही बाइनरी फिजन बोला जाता है। इसमें हम देखते हैं कि यदि कोई जीव है तो इसमें यह केंद्रक है, मतलब न्यूक्लियस है, तो इसमें यदि यह जो जनक कोशिका होता है या फिर जनक जो जीव होता है वह क्या करता है, कोशिका का कोशिका में क्या करता है, नए केंद्रक का निर्माण करता है। और यह दो केंद्रक का निर्माण कर लेने के बाद में इसमें आगे देखते हैं हम लोग कि इसमें जो जीव द्रव्य होता है वह एक मतलब ये जो किनारा होता है और ये किनारा एक दूसरे के साथ में आने लगते हैं। और आने के बाद में हम देखते हैं कि इसमें इस प्रकार से क्या होता है, इसमें विखंडन होने लगता है। और इस प्रकार से नया जो जीव होता है उसमें क्या होता है, एक एक कोशिका और एक एक केंद्रक का इसमें विभाजन हो जाता है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो एक जीव होता है उसमें केंद्रक का सबसे पहले विभाजन होता है। केंद्रक का विभाजन या फिर न्यूक्लियस का पहले विभाजन होने के बाद में दूसरे नंबर पे क्या होता है, जो कोशिका द्रव्य होता है उसका विभाजन होने लगता है। और कोशिका विभाजन होने के साथ ही साथ जो ये सेल होता है यह यहाँ से जुड़ जाता है और जुड़ने के बाद फिर नए जीव का निर्माण करता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि विखंडन या बाइनरी फिजन में इसी प्रकार से होता है, इसमें बाइनरी फिजन में। और एक यदि यहाँ देखते हैं कि यदि मान लिया जाए इसमें यदि बहुत सारी केंद्रक का निर्माण होता है और बहुत सारे कोशि केंद्रक का निर्माण होने के बाद में फिर इसमें बहुत सारे यदि नए जीव का निर्माण होता है, बहुत सारे इसमें नए जीव का निर्माण होता है यदि, तो इसमें इसे क्या कहा जाता, क्या जा, क्या कहा जाता है इसको, मल्टीपल फिजन बोला जाता है, मल्टीपल फिजन बोला जाता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जो विखंडन होता है वह दो प्रकार का होता है। एक होता है बाइनरी फिजन, मतलब यदि एक जीव से दो नए संतति का निर्माण होता है तो उसको क्या बोला जाता है, बाइनरी फिजन बोला जाता है। और दूसरा नंबर देखते हैं कि मल्टीपल फिजन, कहने का मतलब यह है कि यदि एक जीव से कई सारे जीव का निर्माण होता है तो इससे क्या होता है, इसको क्या बोला जाता है, मल्टीपल फिजन बोला जाता है। इसमें हम लोग मेन रूप से एग्जाम्पल देखते हैं तो इसमें देखते हैं हम लोग अमीबा।
दूसरा देखते हैं पैरामीशियम, और तीसरा देखते हैं बैक्टीरिया। ईटीसी और कई सारे भी इसमें हो सकते हैं। मुख्य रूप से अमीबा, पैरामीशियम, बैक्टीरिया में ये सब देखने को मिलता है। कौन सा? विखंडन या फिर बाइनरी फिजन। आगे हम लोग देखते हैं मुकुलन या फिर Budding. इसमें हम देखते हैं कि जो लिविंग Organism होता है उसमें उसके शरीर में क्या होता है, एक उभार होता है और वही उभार ही क्या होता है, धीरे धीरे करके नए जीव को निर्माण करता है। इसमें हम देखते हैं कि हाइड्रा जिस प्रकार से अपने शरीर से नए जीव को निर्माण करता है, उसमें देख रहे हैं कि ये सबसे पहले हाइड्रा सिंपल प्रकार से है। इसमें क्या होता है कि हाइड्रा में इसमें कहीं स्थान पे क्या होता है कि उभार होने लगता है, इस प्रकार से उभार होता है और यही उभार क्या होता है, आगे बढ़ते बढ़ते क्या होता है, एक नए हाइड्रा का निर्माण करता है। इस प्रकार से इसमें क्या होता है, इस प्रकार से नए हाइड्रा का निर्माण करता है। और इस प्रकार ये हाइड्रा का नया हाइड्रा निर्माण करने के बाद में यहाँ क्या होता है, यहाँ से टूट जाता है और टूटने के बाद में फिर यह नए हाइड्रा का निर्माण करता है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो जीव होता है उसमें को शरीर से ही, उसी के शरीर से ही क्या होता है, उभार होता है और वही उभार ही क्या होता है, नए जीव को निर्माण करता है। और नए जीव का निर्माण करने के बाद में यह दो या फिर अधिक, यदि अधिक बड है इसमें, यदि अधिक मुकुल है तो क्या होगा, वो अधिक जीव का निर्माण कर सकता है या फिर संतति का निर्माण कर सकता है। इसमें हम देखते हैं इसी जो ये यही जो कली है या फिर जो उभार है, इसी को ही क्या कहा जाता है, मुकुल बोला जाता है या फिर इसी को इंग्लिश में बड बोला जाता है। और यही बड क्या होता है, आगे चलकर नए जीव का निर्माण करता है, तो इसी को ही क्या बोला जाता है, मुकुलन या फिर Budding बोला जाता है। तीसरा हम लोग देखते हैं बीजाणु निर्माण। बीजाणु निर्माण या फिर इसी को ही स्पोर फॉर्मेशन कहा जाता है।
चलिए हम लोग आगे देखते हैं बीजाणु निर्माण या फिर इसी को इंग्लिश में स्पोर फॉर्मेशन बोला जाता है। इसमें हम देखते हैं कि जो जीव होता है उसमें आ, क्या होता है कि इसमें स्पोर का फॉर्मेशन होता है और उसी स्पोर में ही बहुत सारे उसमें कोशिका होता है और वही प्रत्येक कोशिका क्या होता है आगे चलकर नए संतति का निर्माण करता है। इसमें हम देखते हैं कि देखते हैं कवक में क्या होता है कि कवक में इसमें क्या होता है कि इस, इसमें स्पोर का फॉर्मेशन होता है और यही स्पोर ही क्या होता है आगे चलकर इसमें बहुत सारे इसमें क्या होती हैं, इसमें अंदर में स्पोर होता है, मतलब कोशिकाएं होती हैं और यही कोशिकाओं को ही क्या कहा जाता है, स्पोर कहा जाता है। और यही स्पोर आगे चलकर ब्लास्ट होता है या फिर फूटता है और फूटने के बाद में फिर क्या होता है, नए जीव का निर्माण करता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि स्पोर फॉर्मेशन में स्पोर यही क्या होता है कि आगे चलकर फटता है और फटने के बाद में फिर नए संतति का निर्माण करता है। आगे देखते हैं हम लोग इसके एग्जाम्पल में हम लोग देखते हैं तो फंगी, बैक्टीरिया, बहुत सारे जो बैक्टीरिया होते हैं ये स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू भी नए जीव का निर्माण करते हैं। और सबसे फर्स्ट में भी हम लोग देखे थे, देखे थे कि जो विखंडन होता है उसके तहत भी नए जो संतति होते हैं उसका भी निर्माण करता है बैक्टीरिया, और बैक्टीरिया इसमें भी स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू भी करता है। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं पुनरुद्भवन या फिर इसी को ही Regeneration बोला जाता है। इसमें देखते हैं हम लोग पुनरुद्भवन में, जिसको इंग्लिश में क्या बोला जाता है, Regeneration. Regeneration में क्या होता है कि इसमें जो जीव होता है वह कहीं से भी कट जाता है और कटने के बाद में फिर नए जीव का निर्माण करता है। तो इसमें इसको ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जैसे इसमें वेजिटेटिव, जैसे कि हम देखते हैं कि पुनरुद्भवन में इसमें जो जीव होता है वह कहीं से भी कट जाता है और कटने के बाद में फिर वह जो कटा हुआ रहता है वह नए जीव का या फिर नए संतति का निर्माण कर लेता है। जो मुकुलन होता है उसमें भी ठीक वैसे ही होता है, लेकिन मुकुलन में क्या होता है कि उसमें एक प्रवर्ध का या फिर एक उभार का संरचना निर्माण करता है और उभार का संरचना निर्माण करने के बाद फिर नए जीव का निर्माण करता है। तो इसमें क्या होता है कि इसमें पूरा जीव ही क्या होता है, नए जीव का निर्माण कर लेता है। इसमें इसमें हम लोग देखते हैं एग्जाम्पल में प्लेनेरिया, प्लेनेरिया, स्टारफिश और हाइड्रा और बहुत सारे और जीव भी होते हैं, लेकिन हम लोग एग्जाम पर्पज से ही इतना तीन ठो इम्पॉर्टेंट है। आगे हम लोग देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कायिक प्रवर्धन।
या फिर इसी को इंग्लिश में क्या बोला जाता है, वेजिटेटिव Reproduction. कायिक प्रवर्धन या फिर वेजिटेटिव Reproduction में हम देखते हैं कि इसमें जो जीव होता है इसमें जैसे पेड़ हो गया, जड़ हो गया, तना हो गया, फिर पत्ती हो गया, इसमें किसी में भी नए जीव का निर्माण करने की इसमें शक्ति होता है। तो इसमें हम देखते हैं कि कायिक प्रवर्धन में या फिर वेजिटेटिव Reproduction में यह मुख्यतः इसको और कई भागों में भी बांट सकते हैं। तो इसमें हम देखते हैं कि इसमें फर्स्ट देखते हैं हम लोग लेयरिंग। कायिक प्रवर्धन के तहत हम लोग देखते हैं इसमें लेयरिंग या फिर स्तरीकरण दाब या कलम विधि। तो इसमें हम देखते हैं कि जो आ, किसी पौधे को हम लोग लेते हैं तो उसमें क्या होता है, पौधे को लेने के बाद में यदि इसके डगाल को हम लोग ऐसे करके इस प्रकार से ज़मीन में यदि इसको कर देते हैं और फिर यहाँ पर एक लकड़ी या फिर किसी भी सहायता से इसको फिर से इस प्रकार से नया इधर कर देते हैं, तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि नए क्या होता है, इसमें जड़ निकलना स्टार्ट हो जाता है। तो जड़ निकलने के बाद में फिर यहाँ को हम लोग काट देते हैं और काटने के बाद में फिर ये जो यहाँ होता है, जो पेड़ होता है या फिर कोई सा भी प्लांट होता है, उसमें क्या होता है, फिर से इसमें नए प्लांट का फॉर्मेशन हो जाता है। तो इसी जो विधि होता है या इसी जो वेजिटेटिव Reproduction होता है, इसके तहत इस जो विधि होता है उसको लेयरिंग या फिर स्तरीकरण दाब विधि भी कहा जाता है। इसमें इसमें जो हम देखते हैं कि कायिक प्रवर्धन में जो भाग लेते हैं वे जो जो भी वो भाग लेता है कायिक प्रवर्धन के तहत, जैसे कि जड़ हो गया या फिर तना हो गया या फिर पत्ती हो गया, तो कायिक प्रवर्धन में जो भी भाग लेगा उसको प्रोपेग्यूल बोला जाता है। तो कायिक प्रवर्धन के तहत जो भी इसमें भाग लेता है कायिक प्रवर्धन में, तो उसको क्या कहा जाता है, उसको क्या कहा जाता है, प्रोपेग्यूल बोला जाता है। आगे हम लोग देखते हैं, फर्स्ट हो गया लेयरिंग, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कटिंग, और कटिंग के बाद में फिर ग्राफ्टिंग होता है। तो कटिंग में हम देखते हैं कि कोई सा भी एक प्लांट होता है और उसी प्लांट को ही क्या करते हैं हम लोग, प्लांट को यदि काट के यहाँ से फिर से नए यहाँ पौधा को लगा देते हैं तो उससे क्या होता है, नए पौधे का निर्माण हो जाता है। तो इस विधि को कटिंग विधि कहा जाता है। और ग्राफ्टिंग में हम देखते हैं कि इसमें एक प्लांट के जो डगाल होता है उसको दूसरे प्लांट के डगाल में उसको फिट कर दिया जाता है, तो इसी को ही क्या कहा जाता है, ग्राफ्टिंग कहा जाता है। ज़्यादा इसमें से क्वेश्चन नहीं पूछता है, इसलिए इसको मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं बता रहा हूँ, लेकिन हम लोग इसमें एग्जाम्पल देख लेते हैं कि जो ग्राफ्टिंग होता है उसमें हम लोग देखते हैं मेन रूप से जो ग्राफ्टिंग में हम देखते हैं कि जो अलग-अलग के आम होते हैं उसको जो हमारे मनपसंद के जो आम होते हैं उसको हम लोग दूसरे जो प्लांट होता है या फिर आम होता है उसी में ही इसको हम लोग कर सकते हैं। और इसमें हम लोग ग्राफ्टिंग के तहत अपने मनपसंद डगाल या फिर जो प्लांट है उसको प्राप्त कर सकते हैं। और कटिंग में हम देखते हैं कि कटिंग में इसमें एक डगाल को काट के दूसरे जगह उसको जगा देते हैं, तो इसको कटिंग के तहत इसमें देखते हैं हम लोग। जैसे कि गुलाब के डगाल को हम लोग देखते हैं कि गुलाब के डगाल को काट देते हैं और काटने के बाद में फिर उसको नई जगह लगा देते हैं, तो इस प्रकार से जो कटिंग होता है इसमें। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, नए वीडियो में नए चैप्टर के साथ हम लोग मिलेंगे आपके साथ। तो आज के वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसे लगा मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिए। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।